बच्चों, अब हम बात करेंगे बर्नौली थ्योरम पर बेस्ड हमारी नेक्स्ट एप्लीकेशन जो है एरोफॉइल। बच्चों, एरोफॉइल में हम बात करेंगे about lifting of an airplane. इसका मतलब क्या है कि आप सभी को पता है जब भी कोई एयरप्लेन ग्राउंड से टेक ऑफ करता है या किसी हाइट पे जाके हॉरिजॉन्टली फ्लाई करता है तो उस केस में वहाँ पर उस प्लेन के वेट को बैलेंस करने के लिए किसी ना किसी अपवर्ड फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी। तो हम यहाँ पर यह देखेंगे कि वो जो अपवर्ड रिक्वायर्ड फोर्स होता है वो कैसे प्रोड्यूस किया जाता है। तो बच्चों, उस फोर्स के लिए पता है क्या किया जाता है, जो एयरप्लेन्स के विंग्स होते हैं ना, इनको एक स्पेशल शेप में डिजाइन किया जाता है और वो जो शेप होता है उसे हम क्या नाम देते हैं, एरोफॉइल। बच्चों, एयरफॉइल जो शेप होता है, एरोफॉइल शेप दिखने में बच्चों कुछ इस तरह का होता है। देखो इसकी खास बात क्या होती है, ये है बच्चों एरोफॉइल शेप, ठीक है। इसका जो लोअर पार्ट होता है वो तो बच्चों कैसा होता है, एकदम फ्लैट होता है, लेकिन जो इसका अपर पार्ट होता है ये कर्व्ड होता है, ठीक है। यहाँ से आपको शेप कैसा दिख रहा है, कर्व्ड, और ये है इसका लोअर पार्ट। साथ में ये वाला एंड है इसका फ्रंट साइड होगा, वो इसका रियर एंड होता है, ठीक है। अब जब ये विंग मूव करता है एरोप्लेन के साथ में, तो एरोप्लेन के मूव करने पर इस विंग्स पे जब एयर की स्ट्रीमलाइन फ्लो करती है तो क्या इफेक्ट होता है, हम उसके बारे में बात करेंगे। देखो बच्चों, हमने क्या किया, ये हमारे सामने शेप हो गया बच्चों, एरोफॉइल शेप हो गया। अब जैसे एयरप्लेन मूव करेगा तो यहाँ पर एयरप्लेन के मूव करने पर बच्चों क्या होगा, इनिशियली एयरप्लेन रेस्ट में है, ठीक है, लेकिन जैसे यहाँ पर एयरप्लेन मूव करेगा तो एयरप्लेन के रेस्पेक्ट में बच्चों यहाँ पे क्या होगा, स्ट्रीम लाइंस में मूव करेंगी। भाई होगा क्या, एयरप्लेन के रेस्पेक्ट में एयरप्लेन मान लीजिए अगर आगे मूव कर रहा है तो इसके रेस्पेक्ट में एयर की स्ट्रीम लाइन कहां आएँगी, बैकवर्ड डायरेक्शन में मूव करेंगी। अब यहाँ पे देखो बच्चों होता क्या है कि नीचे वाली सरफेस तो कैसी है बच्चों, फ्लैट है, तो due to the flat surfaces जो नीचे से air air stream line pass होंगी वो तो स्ट्रेट पास हो जाएँगी विथ सेम सेपरेशन जो कि पहले था। लेकिन अपर पार्ट में बच्चों यहाँ पे क्या हुआ, due to the curved shape यहाँ पर स्ट्रीम लाइन जो है उनके बीच का जो डिस्टेंस होगा बच्चों वो कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। डिस्टेंस कम होने का मतलब यहाँ पर स्ट्रीम लाइंस कैसी होंगी, क्राउडेड होंगी। और हमने पढ़ा था कि जैसे ही स्ट्रीम लाइन क्राउडेड होती है वहाँ पर स्पीड ऑफ फ्लो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर क्या देखा गया कि due to the curved surface of, of upper part of wing, यहाँ पर अपर पार्ट में जो स्ट्रीम लाइन है उनकी वेलोसिटी तो क्या दिखेगी आपको ज्यादा, और लोअर पार्ट में जो स्ट्रीम लाइन होंगी उनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी, कम। तो अपर पार्ट में यहाँ पे क्या होगा, स्ट्रीम लाइन फास्ट मूव करेंगी as compare to lower part. तो यहाँ पे हम ये मान सकते हैं कि लेट अपर पार्ट में वेलोसिटी v2, नीचे कितना है v1, साथ में मान लेते हैं यहाँ प्रेशर P2, यहाँ प्रेशर कितना P1। तो हमें दिखाई दे रहा है कि V2 V1 में से कौन ज्यादा है बच्चों, V2 की वैल्यू ग्रेटर देन किससे है, V1 से। तो जहाँ पर वेलोसिटी ज्यादा होगी वहाँ पर बच्चों प्रेशर की वैल्यू कम, इसका मतलब लोअर पार्ट में प्रेशर क्या हो गया ज्यादा एंड अपर पार्ट में प्रेशर की वैल्यू क्या हो गई कम। Because हमने पढ़ा है कि सेम हॉरिजॉन्टल पे दो पॉइंट, हम दो पॉइंट कहां कंपेयर करेंगे, सरफेस के ऊपर और सरफेस के नीचे। अब यहां पर होगा क्या, इन दोनों पॉइंट्स में हाइट का डिफरेंस तो बहुत नेग्लिजिबल होगा, तो पोटेंशियल तो कैसी रहेगी बच्चों, इक्वल ही रहेगी। यहां पे पोटेंशियल जी अप्रोक्सीमेट इक्वल रहेगी यहां पे, तो उस वजह से यहां पे कौन सी एनर्जीज में आपस में चेंज होगा, प्रेशर और काइनेटिक। साथ में आपने पढ़ा है जहां पर काइनेटिक एनर्जी कम होगी वहां प्रेशर ज्यादा होगी, तो यहां पे बच्चों क्या हुआ, स्पीड कम तो वहां प्रेशर क्या हो गया, ज्यादा हो गया। अब हुआ क्या, इस प्रेशर डिफरेंस की वजह से एयर फ्लो कहां से कहां चालू होगा, हाई प्रेशर से लो प्रेशर, और यहां पे क्या होगा, एक लिफ्ट फोर्स मिलेगा जो एयरप्लेन को कहां लिफ्ट करेगा, अपवर्ड डायरेक्शन में लिफ्ट करेगा। ठीक है, तो बच्चों यहां पे हमारे पास जो अपलिफ्टमेंट फोर्स हमें मिला, इसको लिफ्ट करने के लिए वो किससे मिला, प्रेशर डिफरेंस की वजह से। अब हमें ये फाइंड करना पड़ता है कि इस फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, तो उसे हम कैसे फाइंड करेंगे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। फाइंड करने के लिए बच्चों हमें पता है कि हॉरिजॉन्टल पे हम क्या कंसेप्ट लगाते हैं, सेम हॉरिजॉन्टल पे प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी का सम कैसा रहता है बच्चों, कांस्टेंट। तो यहां पे हम लिख सकते हैं P1 minus P2 equals to half rho V2 square minus V1 square आ जाएगा। इजी है। अब हमें क्या करना है, यहां पे फोर्स की वैल्यू निकालनी है। तो बच्चों हम देखो फोर्स कैसे निकालेंगे। So if there is a velocity difference between two surfaces in horizontal flow of fluid, there will be pressure difference around these surface. हमें बताइए भाई कि प्रेशर डिफरेंस यहां पे है हमारे पास किसकी वजह से, because velocity में क्या है, डिफरेंस है। और फोर्स कैसे निकाला जाएगा बच्चों, by multiplying with area on both side. ऊपर से हमने क्या किया, दोनों तरफ एरिया से मल्टीप्लाई किया, तो यहां आया pressure difference into area equals to half rho V2 square minus V1 square into A. और बच्चों यहां पे प्रेशर डिफरेंस इनटू एरिया को हम क्या लिख सकते हैं, फोर्स। तो देखो हमारे पास फोर्स कितना आएगा, यहाँ पे फोर्स को हम निकालेंगे दो तरीके हैं, या तो हमारे पास प्रेशर डिफरेंस होगा तो P1 minus P two into A कर सकते हैं, और अगर हमें अपर और लोअर पार्ट में स्पीड ऑफ फ्लो पता है स्ट्रीम लाइन का, तो वहां लिख सकते हैं half rho V2 square minus V square into A. Clear? तो ध्यान रखिएगा कि एयरप्लेन के लिफ्ट होने का जो कंसेप्ट है वो किस पर बेस्ड होता है बच्चों। ठीक है, अब बात करते हैं इस पर बेस्ड क्वेश्चन के बारे में। देखो हमारे सामने फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, an aeroplane of weight 5 into 10 to the power 5 Newton and total wing area of 250 meter square is in a level flight at some height. Find the difference in pressure between the upper and lower surfaces of its wings. बच्चों हमारे सामने कंडीशन क्या गिवन है कि एक एयरप्लेन है और किसी हाइट पे लेवल फ्लाइट मतलब हॉरिजॉन्टली क्या कर रहा है, फ्लाई कर रहा है। साथ में हमें विंग का एरिया गिवन है, साथ में उसका वेट भी गिवन है। हमें क्या फाइंड करना है, प्रेशर डिफरेंस। अब देखो कंसेप्ट यहां पे क्या निकल के आता है, हमें बताया कि फोर्स जो होता है वो किससे निकलता है, pressure difference इंटू एरिया से। अब बच्चों हमें यहाँ पे वेट गिवन है तो इसका मतलब पता है क्या है कि जब एयरप्लेन हॉरिजॉन्टल फ्लाई करेगा, किसी हाइट पे जाके हॉरिजॉन्टली मूव करेगा, तो वहाँ पर जो फोर्स को प्रेशर डिफरेंस बैलेंस करेगा वो फोर्स कौन सा होगा, उसका वेट होगा। तो mg लिख सकते हैं, mg equals to P one minus P two into क्या आ जाएगा बच्चों हमारे पास, ए आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे प्रेशर डिफरेंस निकालना है, तो P one minus P two equals to किससे निकालेंगे, mg बाय ए से निकाल सकते हैं बच्चों। बच्चों देखो ध्यान से, mg की वैल्यू हमारे पास कितनी है, five into ten to the power कितना है, 5, अपॉन में हमारे पास बच्चों एरिया कितना है, 250, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं, वो सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, हम ऐसा करते हैं यहाँ पे इसको लिख लेते हैं 500 into ten to the power three लिख लें बच्चों, टेन की पावर टू को 5 के साथ लिख दिया, अपॉन में कितना है 250। बच्चों 250 से 500 कितने टाइम जाएगा, 2 टाइम्स, हमारे पास प्रेशर डिफरेंस कितना आ जाएगा, P1 one minus P two equal to कितना आएगा बच्चों यहाँ पे 2 into ten to the power three pascal के इक्वल, या लिख सकते हैं आप न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ध्यान रखिएगा कि लेवल फ्लाइट पे होता क्या है, जो फोर्स होगा वो किसके इक्वल होगा, mg के इक्वल होगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, the flow speed of air on the lower and upper surface of the wing of an aeroplane are V and 2V respectively. The density of air is rho and surface area of wing is capital A. Find the dynamic lift on the wings. बच्चों इस बार देखो हमें कंडीशन क्या गिवन है, हमें अपर और लोअर पार्ट दोनों में वेलोसिटीज गिवन है बच्चों, ठीक है, अपर लोअर में और अपर में गिवन है वेलोसिटीज, डेंसिटी गिवन है, एरिया ऑफ विंग्स गिवन है, हमें क्या फाइंड करना है, डायनामिक लिफ्ट फोर्स निकालना है with the help of speed. So हमें पता है कंसेप्ट क्या है, एफ इक्वल्स टू बच्चों क्या होता है, प्रेशर डिफरेंस इनटू एरिया, और प्रेशर डिफरेंस को हम लिख सकते हैं बर्नौली की हेल्प से half rho V two square minus one square into A. सही है बच्चों, देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, एफ इक्वल्स टू, हमें स्पीड पता है दोनों जगह, तो हम क्या लिखेंगे, हाफ रो, हाँ बच्चों V two is the velocity at upper part कितनी है, टू वी के इक्वल, तो यहां आ जाएगा four V square minus V square into A. तो सॉल्व करने पे देखो हमें क्या मिलेगा, फोर्स आ जाएगा बच्चों हमारे पास four V square minus V square, three V square, तो three by two rho A V square के इक्वल। तो ध्यान रखिएगा कि यहां पर हम फोर्स कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर मान लीजिए हमसे प्रेशर डिफरेंस पूछा जाए तो हम ए से डिवाइड कर देंगे तो क्या निकल के आ जाएगा, प्रेशर डिफरेंस निकल के आ जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि एरोप्लेन के डायनामिक लिफ्ट अगर कैलकुलेट करना है हमें या प्रेशर डिफरेंस कैलकुलेट करना है तो हम कैसे कर सकते हैं।